हरे कृष्णा, मनुष्य को कर्म करने के लिए स्वतंत्र छोड़ा गया है। कर्म फल अवश्य मिलता है, फिर चाहे वो अच्छे कर्मों का फल हो या फिर बुरे। गोपाल स्वामी एक बूढ़ा आदमी था। वो प्रभु श्री राम का बड़ा भक्त था। उसका कोई सगा संबंधी नहीं था, केवल राम एकमात्र सहारा। रोज दान मांगता और जीवन व्यतीत करता था। प्रतिदिन वो कमाची नाम की महिला के घर से इडली का दान पाता था। कमाची का एक पुत्र था मणिवन्नन, जो शहर गया था नौकरी की तलाश में। गोपाल स्वामी रोज इडली लेकर कुछ मुंह से बड़बड़ाता हुआ दीवार के पास जाकर खड़ा होता था। एक दिन कमाची ने कान लगा के सुनने की कोशिश की तो गोपाल स्वामी राम राम कह के कह रहा था, अच्छे का फल मिलेगा, बुरे का भी फल मिलेगा, अच्छे का फल मिलेगा, बुरे का भी फल मिलेगा। ये सुन कमाची को क्रोध आया। उसने सोचा बूढ़ा उसके लिए कह रहा है। अगले दिन कमाची ने सोचा बूढ़े के लिए जहर वाली इडली बनाऊंगी और दान करूंगी, पर ना जाने उसके मन में क्या आया, उसने वो इडली नाली में गिरा दी और हमेशा की तरह अच्छी इडली बूढ़े को दी। उसी दिन दोपहर को कमाची के दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाजा खोला, देखा उसका इकलौता बेटा खड़ा था, मणिवन्नन, जो एक महीने बाद लौटा था। वो कहता, माँ, घर लौटते हुए मेरा पर्स चोरी हो गया, कोई पैसा हाथ में नहीं था, घंटों चलना पड़ा, भूख के मारे मैं बेहोश हो गया। ऐसे में ना जाने कहाँ से एक आदमी आया, उसने मुझे खाना खिलाया, पानी पिलाया और इडली खिलाई। जब मैंने उसका धन्यवाद किया तो वो बोला, घर जाओ, वहां एक संत मिलेगा, उसका धन्यवाद करना। कमाची तुरंत समझ गई। उसने सोचा, अगर उसने बूढ़े को वो जहरीली इडली खिला दी होती तो उसके बेटे को उसका कर्म फल भोगना पड़ता। वो रो पड़ी। अनजाने में किया गया पाप पुण्य दोनों का फल मिलता है, अवश्य मिलता है। जो तू कर्म निष्काम करेगा, चिंता तेरी राम करेगा। राम हरदम साथ तुम्हारे, बेड़ी छोड़ दे राम सहारे। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।